C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 8, Rashiyon ki Tulna, पृष्ठ 165। 8.1 भूमिका। हमारे दैनिक जीवन में अनेक ऐसे अवसर आते हैं जब हम दो राशियों की तुलना करते हैं। मान लीजिए हम हीना और आमिर की ऊंचाइयों की तुलना कर रहे हैं। हम पाते हैं कि एक, हीना आमिर से दो गुनी ऊंची है अथवा दो, आमिर की ऊंचाई हीना की ऊंचाई की आधी है। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिया गया है जिसमें हीना और आमिर की ऊंचाइयों की तुलना की गई है। हीना की ऊंचाई 150 सेंटीमीटर है और आमिर की ऊंचाई 75 सेंटीमीटर है। एक और उदाहरण पर विचार कीजिए। जब हम 20 कंचे रीटा और अमित में इस प्रकार बांटते हैं कि रीटा को 12 कंचे तथा अमित को 8 कंचे मिलते हैं। हम कह सकते हैं, एक, रीटा के पास अमित से तीन बटा दो गुना कंचे हैं अथवा दो, अमित के पास रीटा के कंचों का दो बटा तीन भाग है। ऐसे ही एक और उदाहरण में हम चीते और एक आदमी की चालों की तुलना करते हैं। यहाँ चीते की चाल आदमी की चाल की छह गुनी है अथवा आदमी की चाल चीते की चाल का एक बटा छहवां भाग है। इसी पृष्ठ पर एक आदमी और एक चीते की चाल की तुलना की गई है। चीते की चाल 120 किलोमीटर प्रति घंटा है और आदमी की चाल 20 किलोमीटर प्रति घंटा है। पृष्ठ 166। क्या आपको भी ऐसी कुछ तुलनाएं याद हैं? Kaksha-6 में हम दो राशियों की तुलना करना सीख चुके हैं, जब हमने बताया कि एक राशि दूसरी राशि की कितने गुनी है। अब हम यह देखते हैं कि किसी तुलना को भी उल्टा करके यह बताया जा सकता है कि दूसरी राशि पहली राशि का कौन सा भाग है। ऊपर के उदाहरणों में हम राशियों को जैसे ऊंचाइयों को अनुपात के रूप में भी दर्शा सकते हैं, जैसे हीना की ऊंचाई अनुपात आमिर की ऊंचाई बराबर 150 अनुपात 75 अथवा दो अनुपात एक है।
क्या अब आप अन्य तुलनाओं को भी अनुपातों के रूप में व्यक्त कर सकते हैं? ये परस्पर तुलनाएँ हैं जो दो विभिन्न स्थितियों में भी समान हो सकती हैं। यदि हीना की ऊंचाई 150 सेंटीमीटर तथा आमिर की ऊंचाई 100 सेंटीमीटर होती, तब उनकी ऊंचाइयों में अनुपात होता। हीना की ऊंचाई अनुपात आमिर की ऊंचाई बराबर 150 अनुपात 100 बराबर 150 बटा 100 बराबर तीन बटा दो या तीन अनुपात दो है। यह वही अनुपात है जो रीता और अमित के कंचों में था। इस प्रकार हम देखते हैं कि दो विभिन्न स्थितियों में तुलना करने पर एक ही अनुपात मिल सकता है। ध्यान रखिए कि तुलना करने में दोनों राशियों की इकाइयाँ समान होनी चाहिए। अनुपात की कोई इकाई नहीं होती। उदाहरण एक, तीन किलोमीटर का 300 मीटर के साथ अनुपात ज्ञात कीजिए। हल, पहले दोनों दूरियों को एक ही इकाई में लिखते हैं। अतः तीन किलोमीटर बराबर तीन गुणा एक हजार मीटर बराबर तीन हजार मीटर। इस प्रकार अभीष्ट अनुपात तीन किलोमीटर अनुपात तीन सौ मीटर अर्थात तीन हजार मीटर अनुपात तीन सौ मीटर या दस अनुपात एक है। आठ Dashamlav दो Tulya Anupat. विभिन्न अनुपातों की भी आपस में तुलना की जा सकती है, जिससे पता चल सके कि वे तुल्य हैं अथवा नहीं। ऐसा करने के लिए हमें अनुपातों को पहले भिन्नों के रूप में लिखना पड़ता है और फिर उन्हें समान हर वाली भिन्नों में बदलकर उनकी तुलना करते हैं। यदि ये भिन्नें समान हैं, तब हम कहते हैं कि दिए हुए अनुपात तुल्य हैं। उदाहरण दो, क्या अनुपात एक अनुपात दो अनुपात दो अनुपात तीन के तुल्य है? हल, जाँच करने के लिए हमें देखना होगा कि क्या एक बटा दो बराबर दो बटा तीन है।
हम पाते हैं एक बटा दो बराबर एक गुणा तीन बटा दो गुणा तीन बराबर तीन बटा छः तथा दो बटा तीन बराबर दो गुणा दो बटा तीन गुणा दो बराबर चार गुणा छः। हम देखते हैं कि तीन बटा छः चार बटा छः से छोटा है, अर्थात एक बटा दो दो बटा तीन से छोटा है। अतः अनुपात एक अनुपात दो अनुपात दो अनुपात तीन के तुल्य नहीं है। ऐसी तुलनाओं का उपयोग निम्न उदाहरण में देखा जा सकता है। पृष्ठ एक सौ सड़सठ। उदाहरण तीन। एक क्रिकेट टीम द्वारा खेले गए कुछ मैचों में प्रदर्शन निम्न प्रकार हैं। जीत, हार। पिछले वर्ष आठ दो, इस वर्ष चार दो। किस वर्ष में प्रदर्शन बेहतर था? ऐसा आप किस आधार पर कह सकते हैं? हल। पिछले वर्ष जीत अनुपात हार बराबर आठ अनुपात दो बराबर चार अनुपात एक। इस वर्ष जीत अनुपात हार बराबर चार अनुपात दो बराबर दो अनुपात एक। स्पष्ट है कि चार अनुपात एक दो अनुपात एक से बड़ा है। भिन्न रूप में चार बटा एक दो बटा एक से बड़ा है। अतः हम कह सकते हैं कि पिछले वर्ष टीम का प्रदर्शन बेहतर अर्थात अधिक अच्छा था। Kaksha-7 में हमने देखा था कि Tulya Anupat किस प्रकार महत्वपूर्ण हैं। दो अनुपात यदि तुल्य हों तो वे एक समानुपात बनाते हैं। आइए समानुपात के बारे में स्मरण करें। राशियों को समानुपात में रखना और हल प्राप्त करना। अरुणा ने अपने मकान की रूपरेखा देखकर उसका एक प्रतिरूप कागज पर बनाया और मकान के साथ ही अपनी मां को भी खड़ा दिखाया। देखकर मोना बोली, इस चित्रांकन में कुछ गलती नजर आती है। क्या आप बता सकते हैं कि इसमें क्या गलती है?
आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? यहाँ चित्र में दर्शाई गई ऊंचाइयों का अनुपात और वास्तव ऊंचाइयों का अनुपात समान होने चाहिए। मकान की सही ऊंचाई बटा माँ की सही ऊंचाई बराबर चित्र में मकान की ऊंचाई बटा चित्र में माँ की ऊंचाई। ऐसा होने पर ही सही समानुपात बनेगा। प्रायः जब सही समानुपात में कोई चित्र बनाया जाता है, तब ही वह देखने में मोहक एवं आकर्षक लगता है। एक अन्य उदाहरण राष्ट्रीय ध्वज का है, जहाँ ध्वज को बनाने में सही समानुपात का ध्यान रखा जाता है। क्या आपको पता है कि राष्ट्रीय ध्वज सदैव लंबाई व चौड़ाई के एक निश्चित अनुपात में ही बनाए जाते हैं, जो विभिन्न देशों के लिए विभिन्न हो सकते हैं। लेकिन प्रायः यह अनुपात एक दशमलव पाँच अनुपात एक अथवा एक दशमलव सात अनुपात एक होता है। हम इस अनुपात का मान तीन अनुपात दो के लगभग ले सकते हैं। लगभग यही मान भारत में प्रयोग में लाए जाने वाले पोस्ट कार्ड में भी होता है। अब क्या आप कह सकते हैं कि चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर लंबे तथा तीन सेंटीमीटर चौड़े कार्ड में यही अनुपात है? इसके लिए आपको अनुपातों चार दशमलव पाँच अनुपात तीन दशमलव शून्य तथा तीन अनुपात दो की तुल्यता देखनी होगी। हम देखते हैं कि चार दशमलव पाँच अनुपात तीन दशमलव शून्य बराबर चार दशमलव पाँच बटा तीन दशमलव शून्य बराबर पैंतालीस बटा तीस बराबर तीन बटा दो। अतः हम पाते हैं कि चार दशमलव पाँच अनुपात तीन दशमलव शून्य तथा तीन अनुपात दो Tulya Anupat हैं। पृष्ठ एक सौ अड़सठ। वास्तविक जीवन में समानुपातों के व्यापक उपयोग मिलते हैं। क्या आप ऐसी कुछ परिस्थितियों के बारे में सोच सकते हैं?
हमने पिछली कक्षाओं में ऐकिक विधि से भी प्रश्न हल करना सीखा है। इस विधि में पहले हम अनेक से एक और फिर वांछित संख्या के लिए मान ज्ञात करते हैं। आइए अब देखें कि इन दोनों विधियों से एक ही समस्या को कैसे हल किया जाता है। उदाहरण चार। एक मानचित्र एक हज़ार किलोमीटर को दो सेंटीमीटर से दर्शाते हुए बनाया गया है। यदि दो स्थानों के बीच की दूरी मानचित्र में दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर है, तब उनके बीच की वास्तविक दूरी कितनी होगी? हल। अरुण ने हल ऐसे किया। माना कि दूरी बराबर x kilometre है, तब एक हज़ार अनुपात x बराबर दो अनुपात दो दशमलव पाँच या एक हज़ार बटा x बराबर दो बटा दो दशमलव पाँच या एक हज़ार गुणा x गुणा दो दशमलव पाँच बटा x बराबर दो बटा दो दशमलव पाँच गुणा x गुणा दो दशमलव पाँच या एक हज़ार गुणा दो दशमलव पाँच बराबर x गुणा दो या x बराबर एक हज़ार दो सौ पचास। वास्तविक दूरी बराबर एक हज़ार दो सौ पचास किलोमीटर। मीरा ने हल ऐसे किया। दो सेंटीमीटर दर्शाता है एक हज़ार किलोमीटर को, अतः एक सेंटीमीटर दर्शाता है एक हज़ार बटा दो किलोमीटर को, अतः दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर दर्शाता है एक हज़ार बटा दो गुणा दो दशमलव पाँच किलोमीटर को, अर्थात एक हज़ार दो सौ पचास किलोमीटर को। अरुण ने पहले समानुपात बनाकर फिर एक समीकरण प्राप्त किया और हल निकाला। मीरा ने पहले एक सेंटीमीटर से प्रदर्शित दूरी ज्ञात की और फिर उससे दो दशमलव पाँच किलोमीटर से प्रदर्शित वास्तविक दूरी ज्ञात की। इस प्रकार उसने ऐकिक विधि का प्रयोग किया। अब आइए ऐकिक विधि को उपयोग में लाते हुए कुछ और समस्याएँ हल करें। उदाहरण पाँच। यदि छह कटोरियों का मूल्य नब्बे रुपये है, तब ऐसी ही दस कटोरियों का मूल्य क्या होगा?
हल, छह कटोरियों का मूल्य बराबर नब्बे रुपये, अतः एक कटोरी का मूल्य बराबर नब्बे बटा छह रुपये, अतः दस कटोरियों का मूल्य बराबर नब्बे बटा छह गुणा दस रुपये बराबर एक सौ पचास रुपये। उदाहरण छः, मेरी कार 25 लीटर पेट्रोल में 150 किलोमीटर की दूरी तय कर लेती है। 30 लीटर पेट्रोल में यह कितनी दूरी तय करेगी? हल, 25 लीटर पेट्रोल में तय की गई दूरी बराबर 150 किलोमीटर। पृष्ठ एक सौ उनहत्तर। अतः एक लीटर पेट्रोल में दूरी चलेगी बराबर 150 बटा पच्चीस किलोमीटर। अतः 30 लीटर पेट्रोल में दूरी चलेगी बराबर 150 बटा पच्चीस गुणा तीस किलोमीटर बराबर 180 किलोमीटर। इस विधि में पहले हम एक वस्तु के लिए मान निकालते हैं, अर्थात ऐकिक दर निकालते हैं। यह दो विभिन्न गुणों की तुलना करके किया जाता है। उदाहरण के लिए वस्तुओं के मूल्य से तुलना करके एक वस्तु का मूल्य ज्ञात किया जाता है, अथवा दूरी तथा समय दिए होने पर इकाई समय में तय होने वाली दूरी ज्ञात कर लेते हैं। इस प्रकार आप देख सकते हैं कि प्रत्येक को दर्शाने के लिए हम प्रायः प्रति का प्रयोग करते हैं। उदाहरण के लिए किलोमीटर प्रति घंटा यानी किलोमीटर पर आवर, विद्यार्थी प्रति अध्यापक आदि इकाई दर प्रदर्शित करते हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक चींटी अपने भार से पचास गुना भार ढो सकती है। यदि यही तथ्य मानव पर भी लागू हो, तब ज्ञात कीजिए कि आप कितना भार ढो पाएंगे। प्रश्नावली आठ Dashamlav एक। एक, अनुपात ज्ञात कीजिए। ए, पाँच रुपए का पचास पैसे से, बी, पंद्रह किलोग्राम का दो सौ दस ग्राम से, सी, नौ मीटर का सत्ताईस सेंटीमीटर से, डी, तीस दिनों का छत्तीस घंटों से।
दो, एक कंप्यूटर प्रयोगशाला में छह विद्यार्थियों के लिए तीन कंप्यूटर होने चाहिए। ज्ञात कीजिए कि 24 विद्यार्थियों के लिए कितने कंप्यूटरों की आवश्यकता होगी। तीन, राजस्थान की संख्या बराबर 570 लाख और उत्तर प्रदेश की जनसंख्या बराबर 1660 लाख। राजस्थान का क्षेत्रफल बराबर तीन लाख वर्ग किलोमीटर और उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल बराबर दो लाख वर्ग किलोमीटर। ज्ञात कीजिए। एक, इन दोनों राज्यों में प्रति वर्ग किलोमीटर कितने व्यक्ति हैं? दो, किस राज्य की जनसंख्या कम घनी है? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्यपुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।